My dear students, मैं राहुल ठाकुर आप सभी का स्वागत करता हूं agriculture and GK e learning platform पे। आज हम एक नए टॉपिक के साथ आपके साथ रूबरू हुए हैं। हमारे टॉपिक का नाम है केस। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अब अभी हम लोग नाउन को पढ़ रहे हैं और नाउन में हमने कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को डील किया है, जैसे noun, types of noun, gender, number, and now today I am going to deal a very important topic, it is known as case. तो मेरे प्रिय स्टूडेंट्स, अब ये समझेंगे कि केस क्यों इंपॉर्टेंट है। केस जो है ग्रामर में बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है, क्योंकि अगर हम प्रीवियस क्वेश्चंस को देखें तो केस से हर साल हर एग्जामिनेशन में एक या दो प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं। अब यहां हमारे सामने है कि केस टॉपिक को हम कैसे समझें। तो सबसे पहले ये हमको देखना है कि केस जो टॉपिक हमारा है इसके कॉन्सेप्ट को समझेंगे, बहुत आसान टॉपिक है, और उसके बाद हम इसके क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे जैसा कि हम हर बार करते हैं। तो सबसे पहले आप सभी को मैं टॉपिक पे ला रहा हूं। अब सबसे पहले यहां हमको देखना है, यहां हमारे सामने है नॉमिनेटिव। सबसे पहले हमारे सामने है नॉमिनेटिव ऑब्लिक सब्जेक्टिव। अब एक चीज आपको मेरे स्टूडेंट्स ध्यान रखना है कि नॉमिनेटिव जो है उसी को हम सब्जेक्टिव भी केस कहते हैं। और यहां अगर हम इसकी बात करें तो नॉमिनेटिव केस को जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि आगे हम नॉमिनेटिव केस के ही हेल्प से आगे कॉन्सेप्ट्स को समझ पाएंगे। ये हमारा नॉमिनेटिव केस है। नॉमिनेटिव केस क्या होगा, जैसे हम अगर देखें, अगर एग्जाम्पल की बात करें तो आई, वी, यू, ये सारे नॉमिनेटिव केस होंगे। अच्छा, एक चीज और ध्यान रखिएगा कि नॉमिनेटिव केस या सब्जेक्टिव केस को पहचानने का बहुत आसान एक तरीका मैं आपको बता दूं, जिससे आप आइडेंटिफाई कर लेंगे कि आखिर नॉमिनेटिव और सब्जेक्टिव केस किसी भी वाक्य में कहां रहता है या प्लेसमेंट उसका कहां है। तो इसको एक बहुत आसान तरीके से ऐसे याद रख लेंगे, नॉमिनेटिव केस, नॉमिनेटिव केस या सब्जेक्टिव केस। नॉमिनेटिव केस या सब्जेक्टिव केस हमेशा वाक्य में वर्ब के पहले होगा। ये इसका मेन कॉन्सेप्ट है जो आपको याद रखना है कि हमारा जो ये नॉमिनेटिव या सब्जेक्टिव केस है ये हमेशा वाक्य में वर्ब के पहले होगा। I, we, you, they, he, she, it, ये जितने हैं वो क्या होंगे, वाक्य पहले। जैसे एक एग्जाम्पल देख लें तो और कॉन्फिडेंट हो जाएंगे। जैसे मैंने कहा आई ईट्स, तो यहां पे वर्ब है और उसके पहले आई आया, ये क्या हो जाएगा हमारा नॉमिनेटिव हो जाएगा। ठीक है, अब हम बात करेंगे इसी के आगे अगर हम बात करें तो ये है हमारा ऑब्जेक्टिव केस। अब यहां जान लेंगे कि ऑब्जेक्टिव केस क्या होगा। पहले एग्जाम्पल थोड़ा सा देख लीजिए। जैसे आई का मी हो जाएगा, वी हो जाएगा, आई का मी, वी का अस, तो ये जो, जो है हमारे ऑब्जेक्टिव केस होंगे। और ऑब्जेक्टिव केस कहां रहेगा, इसको भी कॉन्सेप्ट को जान लेंगे कि किसी भी वाक्य में, किसी भी वाक्य में ऑब्जेक्टिव केस वर्ब के बाद आएगा। अब यहां देखिए कैसे वर्ब के बाद आएगा। जैसे हमने कहा ही किल्ड मी, तो यहां पे मी हमारा क्या है, वर्ब है, और वर्ब के बाद आया, ये क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट, और इसी को हम ऑब्जेक्टिव केस कहते हैं। तो ये जनरल एक कॉन्सेप्ट है। अब लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट को हम समझेंगे क्योंकि ये हमको हमेशा यूज करना होगा, ये हमको जरूरत होगी। तो अब ये क्या है थोड़ा सा देख लेंगे। देखिए नॉमिनेटिव केस, नॉमिनेटिव केस और एक तरफ रखेंगे ऑब्जेक्टिव केस।
नॉमिनेटिव केस और एक तरफ रखेंगे ऑब्जेक्टिव केस। अब ये हमको जानना है कि इसको, जिससे कि हमारा आगे का जो हम कॉन्सेप्ट्स पढ़ेंगे वो हमारे लिए बेटर हो जाएगा। तो कैसे, जैसे पहला नॉमिनेटिव केस में क्या हो सकता है, I, we, you, they, he, she और इट। ठीक, अगर हम ऑब्जेक्टिव केस की बात करें तो आई हमारा हो जाएगा मी, वी हो जाएगा हमारा अस, यू जो है वो ऐसे ही रहेगा, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, दे हो जाएगा देम, ही हो जाएगा हिम, सी हर और it it. तो यही चीज है कि ये हमको याद रखना है कि ये नॉमिनेटिव हो गया और ये ऑब्जेक्टिव हो गया। तो किसी भी कंसेप्ट में, किसी भी जब हम कंसेप्ट की बात करते हैं तो वहां जो है हमारा ये कॉन्सेप्ट अक्सर आ जाता है। ठीक है, तो ये हमने जान लिया नॉमिनेटिव केस को और ऑब्जेक्टिव केस को। तो ये अगर आप एक बार दो बार देख लेंगे तो आपका कॉन्फिडेंस हो जाएगा, तो इसमें कोई आपको दिक्कत नहीं होगी। तो यहां हमने ऑब्जेक्टिव केस देख लिया। अब बात करेंगे मेन कंसेप्ट की। अब बात करेंगे पॉजेसिव केस। पॉजेसिव केस क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। और, और अगर केस की बात करें तो कहीं ना कहीं इसी पे हमारा सारा कॉन्सेप्ट डिपेंड करता है। तो जनरली पॉजेसिव केस की बात करें तो सिंपल सा याद रखिएगा कि जिससे अधिकार का बोध हो उसे हम पॉजेसिव केस कहते हैं। सिंपल सा कॉन्सेप्ट कि जिससे अधिकार का बोध हो उसे हम पॉजेसिव केस कहते हैं। जैसे my pen, अब देखिए फॉर एग्जाम्पल, तो इस पेन पर किसका अधिकार है, मेरा है, तो ये पॉजेसिव केस हो गया। हर कार, तो इस कार पे किसका अधिकार है, उसका है, तो ये क्या हो गया, पॉजेसिव केस हो गया। तो पॉजेसिव केस को सिंपल से समझेंगे कि जिससे अधिकार का बोध हो उसे हम पॉजेसिव केस कहते हैं। थोड़ा सा और इसको ब्रॉड कंसेप्ट जानिए।
यहां आ गया। अब ये चीज अगर आपने समझ लिया तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट, खासकर ये जो मैंने आप ही के लिए स्लाइड बनाया है ताकि आप इसको बेहतर तरीके से समझ सकें। देखिए पॉजेसिव केस किसकी बात करता है, यहां मैंने स्पष्ट लिखा है कि पॉजेसिव जो केस है वो रिलेशनशिप की बात करता है। रिलेशनशिप का मतलब है कि ये संबंध की बात करता है, और ऑनरशिप की बात करता है मतलब ये अधिकार की बात करता है, ये अधिकार की बात करता है। तो पॉजेसिव केस सिंपल सा समझिए कि पॉजेसिव केस का मुख्य काम है किसी भी चीज पे किसी चीज के साथ संबंध स्थापित करना या संबंध को शो करना या ऑनरशिप अधिकार दिखाना। अब ये ध्यान रखेंगे कि पॉजेसिव केस जो है ये किसी भी चीज पे तीन तरीके से अपना अधिकार को शो कर सकता है। मतलब ये जो पॉजेसिव केस है वो तीन तरीके से कर सकता है। इसको थोड़ा अगर समझना आप चाहते हैं तो ऐसे थोड़ा समझा दें मैं आपको। देखिए ये आपका आ गया पॉजेसिव केस। तो ये जो पॉजेसिव केस है ये तीन तरीके से, पॉजेसिव केस तीन तरह से किसी भी चीज पर अधिकार शो कर सकता है, शो कर सकता है। किसके द्वारा? तो सबसे पहले एफोस्ट्रोफ एस के द्वारा, इसको कहते हैं एफोस्ट्रोफ एस। दूसरा एफोस्ट्रोफ कॉमा के द्वारा, कॉमा, और तीसरा ऑफ के द्वारा। देखो मेरे स्टूडेंट्स, ये कॉन्सेप्ट को एकदम अच्छे से समझ लीजिए, क्योंकि यहां अगर आपने समझ लिया तो आगे बहुत आसान हो जाएगा आपको समझने में कि पॉजेसिव केस का मतलब क्या होगा। किसी चीज पे अधिकार, ऑनरशिप को शो करने के लिए हम पॉजेसिव केस का प्रयोग करते हैं। पॉजेसिव केस जो है, किसी चीज पे अगर हम अधिकार को शो करना चाहते हैं, ऑनरशिप शो करना चाहते हैं, तो उसके लिए हमारे पास तीन ऑप्शंस हैं। क्या-क्या ऑप्शन है? एक हम एफोस्ट्रोफ एस के द्वारा कर सकते हैं, एक हम एफोस्ट्रोफ कॉमा के द्वारा कर सकते हैं, और एक हम ऑफ के द्वारा कर सकते हैं। अब यहां थोड़ा कॉन्सेप्ट समझेंगे। ये जो आपका एफोस्ट्रोफ एस है, ये सिंगुलर के साथ करेंगे। देखिए बहुत यही बारीकियां हैं जो आपका कॉन्सेप्ट को क्लियर करेगा। इसका प्रयोग एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग करेंगे सिंगुलर के साथ, और साथ में बहुत इंपॉर्टेंट है कि लिविंग के साथ करेंगे, मतलब सजीव के साथ करेंगे। ये आपका इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग किसी चीज पे अधिकार के लिए तो करेंगे, लेकिन वो सिंगुलर होना चाहिए और साथ में लिविंग होना चाहिए। अब बात करेंगे एपोस्ट्रोफ कॉमा, इसका प्रयोग किसके साथ करेंगे? यह भी अधिकार के लिए आएगा, लेकिन यहां पे याद रखना है कि एपोस्ट्रोफ कॉमा जो है इसका प्रयोग हम करेंगे प्लूरल के साथ। किसके साथ करेंगे? प्लूरल के साथ, प्लूरल के साथ करेंगे। और साथ ही एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज कि सजीव के साथ करेंगे, लिविंग के साथ करेंगे। तो आपको यह जानकारी रखनी है कि पॉजेसिव का मतलब है अधिकार। तीन तरीके से हम अधिकार किसी पे शो कर सकते हैं, एपोस्ट्रोफ एस के द्वारा, कॉमा के द्वारा और ऑफ के द्वारा। अगर हम एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग करेंगे तो सबसे पहली शर्त है कि वो सिंगुलर होना चाहिए। अगर राम की कलम तो राम के साथ एपोस्ट्रोफ एस लगाएंगे। अब यहां एपोस्ट्रोफ कॉमा भी अधिकार को शो कर रहा है, लेकिन इसके साथ जरूरी है कि ये प्लूरल होना चाहिए। और प्लूरल कैसे बनता है मेरे स्टूडेंट्स, आप सभी जानते हैं, जब हम एस ई I S लगाते हैं, बॉयज, कार्स, तो ये हुआ, तो ये हो गया प्लूरल, और लेकिन होना चाहिए सजीव। अब लास्ट बात करेंगे ऑफ की। ऑफ से भी हम किसी पे अधिकार शो कर सकते हैं, लेकिन एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है कि ऑफ का प्रयोग तो हम अधिकार के लिए करेंगे, लेकिन हमेशा lifeless object, lifeless object के साथ, मतलब निर्जीव के साथ। यही आपको याद रखना है कि निर्जीव के साथ, मेन पॉइंट। फिर से बता दें, पॉजेसिव केस किसकी बात करता है? सिंपल सा याद रखिएगा, पॉजेसिव केस जब भी बात करेगा अधिकार की बात करेगा, संबंध की बात करेगा। और इस पे किसी भी चीज पे हमको अगर अधिकार शो करना है, संबंध शो करना है, तो हमारे पास तीन ऑप्शन हैं। कौन कौन से हैं? एपोस्ट्रोफ एस, एकदम ऐसे कॉन्सेप्ट रखिए, एपोस्ट्रोफ एस, एपोस्ट्रोफ कॉमा और ऑफ। एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग किसके साथ करेंगे मेरे प्रिय स्टूडेंट्स? एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग हम करेंगे लिविंग के साथ, लेकिन सिंगुलर होना चाहिए। एपोस्ट्रोफ कॉमा का प्रयोग किसके साथ करेंगे? सजीव के साथ करेंगे, लेकिन प्लूरल होना चाहिए। और ऑफ का प्रयोग किसके साथ करेंगे? निर्जीव के साथ करेंगे। तो ये एक स्लाइड पे आपको समझाना है, बाकी मैंने आपके लिए बहुत अच्छे से डिजाइन किया है, तो वो हम लोग अभी देख लेंगे।
चलिए अब यहां पे आते हैं जो अब आपको समझ में आएगा। पॉजेसिव केस किसकी बात करता है? रिलेशनशिप की बात करता है, ऑनरशिप की बात करता है। और पहला देख लीजिए हमारे साथ है apostrophe S. Apostrophe S, apostrophe S को क्या याद रखेंगे? देखिए एपोस्ट्रोफ एस, एपोस्ट्रोफ एस, इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग, एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग हमेशा लिविंग, सजीव के साथ करेंगे। देखिए आपका स्लाइड है, पॉजेसिव केस रिलेशनशिप की बात करेगा, ऑनरशिप की बात करेगा। पॉजेसिव, ये अपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग हमेशा लिविंग थिंग के साथ होगा, पहली चीज। प्लस, प्लस एक चीज और याद रख लेंगे, इसके साथ इसका प्रयोग, इसका प्रयोग, इसका प्रयोग हमेशा, इसका प्रयोग हमेशा सिंगुलर के साथ, सिंगुलर के साथ करेंगे। अब देखिए पॉजेसिव केस रिलेशन बता रहा है, ऑनरशिप के लिए यूज कर रहे हैं, एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग लिविंग के साथ करेंगे, लिविंग थिंग सजीव के लिए। अब देख लीजिए एग्जाम्पल, मैंने यहां लिखा है मोहन्स कार। अच्छा एक बात और मेरे स्टूडेंट्स इजी समझ लो कि पॉजेसिव केस को हिंदी में क्या कहते हैं, जिससे समझना और आसान हो जाएगा, का, के और की, बस ये याद रखिए। पॉजेसिव केस का मतलब का, के, की है। यहां पे देखिए हिंदी में क्या करेंगे, मोहन की कार, तो मोहन की कार, मोहन क्या है, सजीव है और साथ में सिंगुलर है, इसलिए हमने एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग किया। अब यहां है सुनील का बैग, सुनील का बैग, तो सुनील का बैग, तो सुनील के साथ सिंगुलर है और सजीव है, इसलिए एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग हुआ। अब यहां पे है लायंस आईज, तो शेर की आंख, की आया, तो याद रखिएगा। और लायन क्या है, जीवित है, सिंगुलर है, तो इसलिए एपोस्ट्रोफ एस आया। लास्ट देख लीजिए बर्ड्स विंग्स, विंग्स का मतलब पंख और बर्ड मतलब चिड़िया, तो यहां अगर हिंदी में लिखेंगे तो लिखेंगे चिड़िया का पंख, यहां लिखेंगे शेर की आंख, सुनील का बैग और मोहन की कार। तो यहां देखिए मोहन, सुनील, लायन और बर्ड जितने भी हैं, जितने भी ये हैं सभी सिंगुलर हैं। याद यही सब चीजें हैं जो कि आपको आपके कॉन्सेप्ट को मजबूत करेगा। लायन सिंगुलर है, बर्ड्स सिंगुलर है, तो याद रखिए ये सारे सिंगुलर हैं और जीवित है, तो इसके साथ हमने क्या यूज किया, एपोस्ट्रोफ एस का यूज किया। ये चीज पहला कॉन्सेप्ट। अब आगे देखते हैं। अब यहां देखिए, यहां पे दूसरा रूल जो कि गोल्डन रूल है कि apostrophe S is not used with non living thing. इस पे कई बार क्वेश्चन आता है जिसको अभी आप ध्यान दें, लिख लेंगे एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग कभी भी निर्जीव के साथ नहीं करेंगे, निर्जीव के साथ नहीं करेंगे। यही चीज है गोल्डन। दो चीजें, एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग सजीव के साथ करेंगे, सिंगुलर के साथ करेंगे, लेकिन निर्जीव के साथ नहीं करेंगे। आ जाइए यहां, यहां पे कह रहा है वॉल। अच्छा वॉल का मतलब तो जानते ही हैं, दीवार, दीवार। अच्छा एक बात बताइए, दीवार जो है वो सांस लेती है क्या? नहीं। तो दीवार क्या है, लिविंग है कि नॉन लिविंग है? नॉन लिविंग है। तो नॉन लिविंग है तो एपोस्ट्रोफ एस भैया कहां से आ गया? क्रॉस करो इसको। अब यहां देख लीजिए हाउस, हाउस क्या है? घर। अच्छा ये बताइए कि हाउस जो है वो खाना खाता है? नहीं खाता है, मतलब सांस लेता है? नहीं लेता है। तो हाउस जो है वो सजीव है कि निर्जीव है? तो निर्जीव है। तो निर्जीव है तो भाई एपोस्ट्रोफ एस कहां से आया, इसको भी क्रॉस करिए। और तीसरा आ गया टेबल, टेबल का मतलब टेबल, और इसका कह रहा है ए टेबल्स लेग्स, मतलब टेबल का पांव। तो भैया इंसान का पांव होगा, जानवर का पांव होगा, लेकिन टेबल का पांव जो है वो एपोस्ट्रोफ एस तो नहीं होगा, इसके साथ ऑफ लगा सकते हैं, लेकिन तो यहां भी टेबल जो है ये हमारा क्या है, ये हमारा है निर्जीव। तो अगर निर्जीव है तो इसके साथ कहां से लेग लगाएंगे, तो यहां पे इसको भी क्रॉस करिए। तो मेरे साथ एक बार फिर से कंसेप्ट कर लीजिए, पॉजेसिव केस ऑनर की बात करता है, संबंध की बात करता है, अधिकार की बात करता है। तीन तरीके से किसी भी चीज के साथ हम पॉजेसिव केस शो कर सकते हैं, ऑनरशिप शो कर सकते हैं, ऑफ के द्वारा, एपोस्ट्रोफ एस के द्वारा और कॉमा के द्वारा। तो यहां तक समझ गए। नेक्स्ट कंसेप्ट देखिए, अब आ जाइए यहां, बहुत अच्छा, यहां कह रहा है इस चीज को एकदम दिमाग में बिठा लेना है, नोट कर लेना है, पूरे एकदम दिमाग में छाप लेना है कि कह रहे हैं अभी कि एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग निर्जीव के साथ नहीं होता है, लेकिन ये अपवाद है। कह रहा है कि apostrophe S can be used with non living things in some cases, मतलब कुछ जगहों पर, कुछ जगहों पर हम एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग कर सकते हैं। किसके साथ? नॉन लिविंग के साथ। तो किसके साथ कर सकते हैं, ध्यान देंगे। पहला देखिए माइल है, तो ऐसे आप लिखेंगे कि एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग, एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग हम माइल मतलब मंथ, तो माइल के साथ, मंथ महीने हो गए, टन वजन की बात कर रहा है तो टन के साथ, दिल्ली, दिल्ली क्या है, सिटी है तो सिटी के साथ, इंडिया कंट्री के साथ। तो अब ये बात एकदम दिमाग में बिठा लेंगे कि सामान्यतः एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग हम सजीव के साथ करते हैं, लेकिन कुछ ऐसी चीजें हैं जहां हम एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग करेंगे। तो कहां कहां, दूरी के सेंस में कर सकते हैं, डिस्टेंस के सेंस में कर सकते हैं, मंथ महीने के सेंस में, टन वेट के सेंस में कर सकते हैं, किसी शहर के नाम। अब जैसे आप कह सकते हैं Lucknow's water supply is not good, Lucknow की जो पानी की सप्लाई है वो बहुत बेहतर नहीं है। तो यहां आपने क्या किया, हिंदी में पहले देखिए लखनऊ की, तो लखनऊ लिख देंगे और उसके बाद एपोस्ट्रोफ एस लगा देंगे। तो लखनऊ की, दिल्ली की करप्शन, दिल्ली की भ्रष्टाचार, इंडियाज पॉपुलेशन, भारत की जनसंख्या, सभी जगह की का प्रयोग, का के की का प्रयोग हो गया। ए मंथ्स डिले, डिले का मतलब क्या होता है, ए मंथ्स डिले मतलब एक महीने की डिले हो गई, देरी हो गई, डिले मतलब देरी होता है। ए मंथ्स डिले, इसको हम लिख सकते हैं एक महीने की देरी। उसी तरह ए टन्स वेट, एक टन का वेट, दिल्लीज करप्शन, दिल्ली का भ्रष्टाचार और इंडियाज पॉपुलेशन, भारत की जनसंख्या। तो याद रखिएगा कि एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग हम सजीव के साथ करते हैं, सिंगुलर के साथ करते हैं, निर्जीव के साथ नहीं करते। लेकिन चार कॉन्सेप्ट जो है याद रखिएगा, किस किस के साथ करते हैं, मेरे साथ बोलिएगा, माइल के साथ करते हैं, मंथ्स के साथ एपोस्ट्रोफ करते हैं, टन के साथ करते हैं, शहर के साथ करते हैं, देश के नाम के साथ करते हैं। चलिए आगे बढ़िए। अब यहां कह रहा है बहुत अच्छा पॉइंट कि apostrophe S is used at the end of the compound noun.
एपोस्ट्रोफ एस का जो प्रयोग होता है वो किसके साथ होता है? कंपाउंड नाउन के साथ होता है। कंपाउंड नाउन जानते हैं किसको कहते हैं? जब एक से अधिक नाउन मिलकर एक शब्द को पूरा करे उसे हम कंपाउंड नाउन कहते हैं। इसको लिख लीजिए ताकि फिर कभी नोट्स देख। कंपाउंड नाउन किसको कहते हैं? जब एक से, जब एक से अधिक नाउन, नाउन मिलकर किसी, जब एक से अधिक नाउन मिलकर किसी एक शब्द को पूर्ण करता है, पूर्ण करता है तो उसे कंपाउंड नाउन, उसे कंपाउंड नाउन कहते हैं। अच्छा, ये आप लोगों ने सुना होगा, एग्जाम्पल में देख लीजिए, फादर इन लॉ। अब देखिए फादर इन लॉ, इसको हम कहेंगे कंपाउंड नाउन। एक और देख लीजिए, बेड रूम। अब यहां देखिए बेड एक आया नाउन और दूसरा रूम आया, बीच में हाइफन है, तो इसको हम क्या कहेंगे? Compound noun. तो जब एक से अधिक शब्द बनेंगे, एक से अधिक नाउन मिलकर किसी एक शब्द को पूर्ण करेंगे तो उसे कंपाउंड नाउन कहते हैं। तो यहां कह रहा है कि एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग हम कंपाउंड नाउन के अंत में करते हैं। इसको नोट कर लीजिएगा, याद करना बहुत, ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग हम कंपाउंड नाउन के अंत में करते हैं, अंत में करते हैं। अब यहां देख लीजिए मदर इन लॉ है, एपोस्ट्रोफ कहां आया? मदर लास्ट में आया, ऐसे नहीं लिख सकते हैं मदर्स इन लॉज। अब यहां दो क्वेश्चन है, देख लीजिए, बहुत बढ़िया है। कह रहा है कि एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग हम कंपाउंड नाउन के अंत में करेंगे। कंपाउंड नाउन किसको कहते हैं? जब एक से अधिक बन के, जैसे father in law, bedroom, commander in chief, ये सारे हो गए कंपाउंड नाउन। तो जब कभी हमको एपोस्ट्रोफ एस का यूज करना पड़ेगा तो हम क्या करेंगे? अंत में करेंगे, ना तो शुरू में करेंगे। यहां पे देखिए मदर्स इन लॉज अंत में है और मदर्स इन लॉ यहां शुरुआत में है। क्या कह रहा है? अंत में करेंगे। किसके? अंत में। तो अंत में अगर करेंगे भैया तो किसको करेक्ट करेंगे? मदर्स इन लॉज, ये करेक्ट हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा। अब यहां मेड सर्वेंट, मेड सर्वेंट सैलरी मतलब जो हमारे यहां काम करती है उसकी सैलरी की बात हो रही है। तो यहां कह रहा है कि मेड सर्वेंट कंपाउंड नाउन है, यहां भी मेड सर्वेंट कंपाउंड नाउन है। हमको याद रखना है कि आपको जब कभी कंपाउंड नाउन का पॉजेसिव बनाएंगे तो वाक अंत वाले शब्द के साथ एपोस्ट्रोफ जोड़ेंगे। तो यहां मेड सर्वेंट सैलरी या मेड सर्वेंट सैलरी ये करेक्ट होगा और ये गलत हो जाएगा। तो ये याद रखने की जरूरत है, ध्यान रखने की जरूरत है। एक दो बार पढ़ेंगे, सुनेंगे वीडियो को, कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। चलिए अब आते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ज्वाइंट पोजीशन की बात करता है, ज्वाइंट पोजीशन की। अब ये ध्यान रखिएगा कि क्या कह रहा है, ज्वाइंट पोजीशन की बात कर रहा है ये। इसको कंसेप्ट को कैसे समझेंगे, देखिए अगर किसी भी वाक्य में, अगर किसी भी वाक्य में संयुक्त अधिकार, ज्वाइंट पोजीशन का मतलब होता है संयुक्त अधिकार, अगर किसी भी वाक्य में संयुक्त अधिकार की बात की गई है, की बात की गई है, बात की गई है, अगर किसी भी वाक्य में संयुक्त अधिकार की बात की गई है तो एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग, तो एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग दूसरे सब्जेक्ट के साथ होगा। बहुत आसान, के साथ होगा। अब यहां चीज समझिए क्या कह रहा है। ज्वाइंट पोजीशन का मतलब होता है, जैसे कैसा यहां पे लिख रहा है Ram and Mohan shop, shop का मतलब दुकान, और किसका दुकान, राम का भी दुकान और मोहन का भी दुकान। यहां पे कह रहा है mister Bala and sons company, Bala जो है उसके फादर हैं और उनके बेटे हैं और दोनों की क्या है, कंपनी है। तो जब किसी वाक्य में किसी एक चीज पर संयुक्त अधिकार की बात हो और वहां दो सब्जेक्ट हो तो दूसरे सब्जेक्ट के साथ हम एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग करते हैं। अब दो प्रश्न है, अब बताइए क्या होगा। यहां पे कह रहा है कि राम एंड मोहन शॉप, दुकान पे दोनों का अधिकार है, लेकिन हमको दूसरे सब्जेक्ट के साथ एपोस्ट्रोफ एस करना है। यहां देखिए, यहां दूसरे के साथ है, इसको करेक्ट करेंगे, लेकिन यहां पहले के साथ है, गलत कर देंगे। बहुत एकदम बच्चे का खेल है। यहां कह रहा है कि मिस्टर बाला एंड सन्स, इस कंपनी पर दोनों का अधिकार है, बालाजी का भी है और उनके बेटे का भी है। लेकिन अगर किसी कंपनी पे दोनों का अधिकार है तो दूसरे जो सब्जेक्ट हैं उनके साथ हम एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग करेंगे। तो यहां पे mister Bala and sons company, तो दूसरे में ये करेक्ट है, लेकिन ये पहले में लगा दिया, इसको क्रॉस कर देंगे, बस इतना। ज्वाइंट पोजीशन मतलब संयुक्त अधिकार, किसी एक चीज पर अगर दो लोगों का अधिकार को हमें दिखाना है तो दूसरा जो सब्जेक्ट है उसके साथ हम एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग करेंगे। चलिए नेक्स्ट आइए, अब आते हैं, अब देखिए, लेकिन यहां पे अलग एक और कंसेप्ट आ गया, सेपरेट पोजीशन। सेपरेट पोजीशन का मतलब क्या है कि किसी एक चीज पर अगर दोनों का अलग-अलग अधिकार हो। देखिए यहां किसी, किसी, किसी दो चीजों पर, किसी दो चीजों पर दो लोगों का अलग अलग अधिकार हो, अलग अलग अधिकार हो, तो दोनों सब्जेक्ट के साथ, तो दोनों सब्जेक्ट के साथ एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग करते हैं। अब यहां याद रखिए, मैंने क्या कहा था कि अगर किसी एक चीज पे दो लोगों का अधिकार होगा तो दूसरे सब्जेक्ट के साथ एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग करेंगे। लेकिन अगर दो चीजें हैं और दोनों पे दो लोगों का अलग-अलग अधिकार है, मतलब कार है, मोहन की भी कार है और सोहन की भी कार है। यहां पे कह रहा है कि भगत एंड शर्माज कार्स, मतलब भगत की भी कार लगी हुई है और शर्मा की भी कार लगी हुई है, तो दोनों की एक एक कार है, दोनों पे दोनों का अपना अपना अधिकार है, तो दोनों के साथ एपोस्ट्रोफ एस लगाएंगे, इसको करेक्ट कर देंगे। लेकिन यहां पे क्या किया, भगत की भी कार और शर्मा और कार दे दिया, मतलब एक कार पे भगत का भी अधिकार है और शर्मा का भी अधिकार है। आप जान रहे हैं भगत जी है और इधर शर्मा जी हैं, दोनों आपस में ही लड़ लेंगे कि भाई मैं चलाऊंगा गाड़ी की, मैं चलाऊंगा। तो इसलिए याद रखना है कि भाई जब दो लोगों की अलग-अलग प्रॉपर्टी होगी, दो लोगों की अलग-अलग अधिकार की बात होगी, तो दोनों के साथ एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग करेंगे। चलिए समझ रहे हैं, बहुत बढ़िया। यहां आते हैं एक और कंसेप्ट के साथ। ये कह रहा है कि apostrophe S, apostrophe S can be used with all these words. बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, बहुत बार क्वेश्चन पूछा है। कह रहे हैं कि अगर किसी भी वाक्य में समबडी, एनीबडी, एवरीबडी, नोबडी, और पहले समझ लेते हो ये जो समबडी, एनीबडी, एवरीबडी, नोबडी है, इसको कहते क्या है? यही कहते हैं, इसी को कहते हैं कंसेप्ट। अब ये नहीं कि लिख दिया तो बस दिमाग में रट लिया और किसी ने पूछ दिया कि समबडी है क्या तो उस जवाब ही नहीं दे पा रहे हैं, क्योंकि समबडी पता ही नहीं क्या है। बस इतना रट लिए कि समबडी के साथ एपोस्ट्रोफ एस आएगा, काम नहीं चलेगा इससे। आपको समझना होगा कि समबडी, एनीबडी, एवरीबडी, नोबडी होता क्या है। तो मेरे प्रिय students, somebody, anybody, everybody, nobody को हम को हम इनडेफिनिट प्रोनाउन कहते हैं। क्या कहते हैं? इनडेफिनिट प्रोनाउन, इनडेफिनिट प्रोनाउन। अच्छा एक बात बताइए, इनडेफिनिट प्रोनाउन क्यों कहते हैं? इसको ऐसे समझिए, इनडेफिनिट प्रोनाउन को हम ध्यान से सुनिए, इनडेफिनिट प्रोनाउन कहते हैं, इनडेफिनिट प्रोनाउन कहते हैं। Somebody, anybody, everybody, nobody, no one, anyone, everyone, कुछ भी हो सकता है, सभी को हम इनडेफिनिट प्रोनाउन कहते हैं। इनको इनडेफिनिट इसलिए करते हैं क्योंकि इससे किसी निश्चित का पता नहीं चलता। मान लीजिए आपके दरवाजे पर किसी ने नॉक किया और आपने कहा कि somebody has knocked the door, और आपके भैया ने कह दिया someone has knocked the door, क्या आपको पता चला कि इसके पीछे कौन है? आपने हिंदी में कहा किसी ने दरवाजा खटखटाया, तो किसी ने व्यक्ति के बारे में नहीं है जानकारी। अब यहां पे कह रहा है कि anybody can do this job, कोई भी व्यक्ति इस जॉब को कर सकता है, पता नहीं चल रहा है कि निश्चित कौन है। तो यहां पे हमको ध्यान रखना है कि समबडी, एनीबडी, एवरीबडी, नोबडी को हम इनडेफिनिट प्रोनाउंस कहते हैं। इनडेफिनिट प्रोनाउंस को अगर हिंदी में देखें तो कहते हैं अनिश्चित, अनिश्चित वाचक सर्वनाम, अनिश्चित वाचक सर्वनाम। तो याद रखिएगा कि समबडी, एनीबडी, एवरीबडी, नोबडी जो कि इनडेफिनिट प्रोनाउन है, इसके साथ हम हमेशा एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग करेंगे। समबडी, एनीबडी, एवरीबडी, नोबडी। तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, देख लीजिए, थोड़ा सा हम लिख दें, आप ऐसे लिखिएगा, याद रख लीजिएगा, ध्यान रख लीजिएगा कि इन डिफिनिट प्रोनाउन के साथ, इनडिफिनिट प्रोनाउन के साथ एपोस्ट्रोफिस एस का प्रयोग, का प्रयोग करते हैं। अब यहां देख लीजिए तुरंत बनेगा, I have stolen somebody, somebody. अब देख लीजिए समबडी की बात हो रही है, I have stolen, मैंने चुराया किसी का वॉच, तो समबडी आया, समबडी क्या है हमारा इंडेफिनिट प्रोनाउन, एपोस्ट्रोफी एस है, करेक्ट हो गया। I have stolen somebody, लेकिन एपोस्ट्रोफी एस नहीं आया, गलत हो गया। अब यहां सी नीड्स टू चेक, उसे चेक करने की जरूरत है, किसकी, एवरीवन्स बैग या एवरीवन बैग। आपको पता है कि someone, somebody, no one, nobody, everyone, everybody indefinite pronouns होते हैं और ये जब भी प्रयोग होंगे एपोस्ट्रोफ एस के साथ होंगे, इसलिए करेक्ट क्या हो गया, ए हो गया। तो she needs to check everyone's bag. चलिए अब लेकिन यहां पे कह रहा है कि if else is used after written words in this case apostrophe S is used with else. इसको थोड़ा सा बढ़िया से समझ लीजिए। हम्म, देखिए क्या कह रहा है, अगर किसी भी वाक्य में, अगर किसी भी वाक्य में समबडी, नोबडी या इंडेफिनिट प्रोनाउन का प्रयोग हुआ है, ध्यान से सुनिएगा, अगर किसी भी वाक्य में समबडी, नोबडी या इंडेफिनिट प्रोनाउन का प्रयोग हुआ है, हुआ है, लेकिन उसके बाद एल्स, उसके बाद एल्स आ गया है, तो एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग हम केवल, हम केवल एल्स के साथ करेंगे, केवल एल्स के साथ साथ करेंगे। अब यहां इसको एक छोटा सा स्ट्रक्चर आपको बता देते हैं जिससे आप कभी गलती नहीं करेंगे। याद रख लीजिए कि इंडेफिनिट प्रोनाउन लिख लीजिए, इंडेफिनिट प्रोनाउन और प्लस लिख दीजिए एल्स, एल्स लिख दीजिए, और उसके बाद देखिए हम आपको बता दें, एल्स के बाद एपोस्ट्रोफ एस कर दीजिए और इसको एक स्ट्रक्चर में लिख लीजिए। मतलब आपको याद रखना है कि अगर किसी वाक्य में इंडेफिनिट प्रोनाउन आएगा और उसके बाद एल्स है तो एल्स में हम एपोस्ट्रोफ लगाएंगे। अब देख लीजिए जल्दी, नोबडी is else, else के रहते हुए भी कहां लगा एपोस्ट्रोफ? नोबडी के साथ। हमको करना क्या है कि अगर इंडेफिनिट प्रोनाउन होगा तो और उसके बाद एल्स है तो एपोस्ट्रोफ एस एल्स के साथ लगाएंगे। यही लिखा कि अगर किसी भी वाक्य में समबडी, नोबडी कुछ भी है लेकिन उसके बाद एल्स आ गया है तो एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग केवल एल्स के साथ करेंगे। तो यहां किसको करेक्ट करेंगे? नोबडी गलत है भाई, नोबडी के बाद एल्स आया है, इस पे टिक लगाओ। चलिए यहां आ गया। अब क्वेश्चन देख लीजिए जल्दी जल्दी। I like, मैं पसंद करता हूं, nobody else advice but yours, किसी और का एडवाइस मैं पसंद नहीं करता लेकिन तुम्हारा एडवाइस पसंद करता हूं। अब यहां अब देख लीजिए गलती क्या है, नोबडी है और एल्स है। हमने आपको बताया कि someone, somebody, no one, nobody अगर रहता है और उसके बाद एल्स आया है तो एपोस्ट्रोफ एस कहां चला जाएगा? एल्स के साथ चला जाएगा। यही तो यहां देखिए, अगर इंडेफिनिट प्रोनाउन है और उसके बाद एल्स है तो एपोस्ट्रोफ एस कहां जाएगा? एल्स के साथ जाएगा। तो प्रश्न बना लीजिए, यहां पे एल्स गलत, एल्स पर एपोस्ट्रोफ करेक्ट। Your performance, तुम्हारा जो परफॉर्मेंस हुआ is better, बहुत बेहतर है, then every one else. देखिए फिर बहुत बड़ा गलती किया है, यहां कर दिया है एवरी वन एल्स पूरा का पूरा, और यहां क्या किया है कि your performance is better, तुम्हारा बढ़िया है, then else. तो जब एल्स आ गया तो इसको करेक्ट करिए, लेकिन एवरी वन के साथ तो कभी जीवन में नहीं होगा, तो इसलिए ये याद रखें। मतलब इंडेफिनिट प्रोनाउन समवन समबडी के साथ अगर एल्स आता है तो एल्स पे एपोस्ट्रोफ एस होगा। चलिए आ जाइए यहां, apostrophe S is not used with all this words. अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज ध्यान से, यहां पे कह रहा है कि समथिंग, एनीथिंग, एवरीथिंग, नथिंग के साथ, के साथ कभी भी एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग नहीं करेंगे, नहीं करेंगे। तो किसके साथ करेंगे? इंडेफिनिट के साथ करेंगे, लेकिन समथिंग, एनीथिंग, एवरीथिंग, नथिंग अगर कभी वाक्य में दिख गया तो उसके साथ एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग नहीं करोगे, अगर कर दिया तो गलती हो जाएगी। अब देख लीजिए यहां, everything's beauty is temporary in this world, कहना चाहता है कि हर चीज की सुंदरता बहुत क्षणिक होती है, लंबे समय तक नहीं रहती है। ये बात तो भैया सही है, लेकिन कंसेप्ट तो देखिए यहां क्या कर दिया, एवरीथिंग के साथ क्या लगा दिया, एपोस्ट्रोफ एस, जबकि सख्त मनाही है। Apostrophe S is not used with all these words, इन सभी के साथ कभी भी एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग नहीं करेंगे। रेड से लिख दिया है, मतलब अलार्म है, अलर्ट है, चेतावनी है। तो यहां एवरीथिंग्स गलत है, एपोस्ट्रोफ एस आ ही नहीं सकता है, सेंटेंस गलत। The beauty of everything is temporary in this world. देखिए कितना बढ़िया किया, इस एवरीथिंग के साथ एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग नहीं किया है, नहीं किया है तो correct. Nothing's existence is permanent in this world, मतलब किसी भी चीज का स्थायी अस्तित्व इस दुनिया में नहीं रहता। बात तो सही है, लेकिन गलती क्या किया, नथिंग के साथ एपोस्ट्रोफ एस लगा दिया, जबकि याद क्या रखना है, समथिंग, एनीथिंग, एवरीथिंग, नथिंग के साथ कभी भी एपोस्ट्रोफ एस नहीं लगाएंगे। एवरीथिंग, समथिंग, एनीथिंग, नथिंग के साथ एपोस्ट्रोफ एस कभी नहीं लगाएंगे। तो यहां पे नथिंग्स एग्जिस्टेंस गलत हो गया और यहां the existence of nothing is correct. तो याद रखिएगा, इन चार को दिमाग में बिठा लीजिएगा, कभी नहीं करना है, क्या नहीं, एपोस्ट्रोफ एस नहीं करेंगे। चलिए अब यहां आते हैं, हम्म, अब बात करेंगे एपोस्ट्रोफ कॉमा की। मैंने आपको एपोस्ट्रोफ एस बता दिया, एपोस्ट्रोफ कॉमा के साथ जो मैंने बताया था किस किस के साथ याद रखिएगा, देख लीजिए, दो चीजें बस याद रख लो, काम हो जाएगा। एपोस्ट्रोफ कॉमा का प्रयोग, प्रयोग लिविंग के साथ करेंगे, लिविंग सजीव के साथ करेंगे, सजीव के साथ करेंगे। तो पहला पॉइंट तो हो गया कि एपोस्ट्रोफ कॉमा का प्रयोग सजीव के साथ करेंगे, लेकिन एक और याद रखिए, प्लूरल नाउन के साथ भी तो करेंगे, के साथ करेंगे और प्लूरल नाउन के साथ करेंगे, प्लूरल नाउन के साथ करेंगे। तो एपोस्ट्रोफ कॉमा का दो के साथ करेंगे, एक लिविंग के साथ करेंगे। अब देखिए बॉय और गर्ल दोनों जीवित है, सांस लेता है, खाना खाता है, सजीव है, और साथ में क्या है, साथ में क्या है कि प्लूरल नाउन के साथ। तो यहां पे जो है बॉयज हॉस्टल और गर्ल्स हॉस्टल दोनों गलत है, क्योंकि बॉयज यहां प्लूरल नहीं है और गर्ल्स भी यहां प्लूरल नहीं है। तो करेक्ट क्या करेंगे, देख लीजिए क्या करेंगे, बॉय पहले लिख देंगे, उसके बाद इसको प्लूरल बना देंगे और उसके बाद बॉयज कॉमा दे देंगे और लिख देंगे हॉस्टल। अब यहां पे कह रहा है कि लिविंग के साथ तो करेंगे, गर्ल्स तो लिविंग है, लेकिन प्लूरल होना चाहिए। भैया ये प्लूरल कहां है, काटिए इसको, यहां लिखिए G I R L S girls, F comma दीजिए, सिर्फ कॉमा, और लिख दीजिए कॉलेज। अब ये सही हुआ, मतलब एपोस्ट्रोफ का प्रयोग करेंगे, दो जगह करेंगे, एक सजीव के साथ करेंगे और प्लूरल के साथ करेंगे। आगे देखिए, चलिए यहां पे अब देखिए आपके सामने प्रश्न बना दिए कि एपोस्ट्रोफ इज यूज्ड विथ, लिखी तो दिया है कि प्लूरल नाउन जो अंत में एस या ई एस करता है, कि जिस शब्द के अंत में एस या ई एस है उसके साथ कॉमा का प्रयोग करेंगे। अब यहां देख लीजिए, बॉयज एस है, कॉमा किया है, करेक्ट, लेकिन यहां दो बार दे दिया, बॉयज किया, एपोस्ट्रोफ एस आया, गलत हो गया। बॉय नहीं हो सकता, सिंगुलर के साथ कभी नहीं होगा। अब देखिए यहां लिख रहा है गर्ल्स, तो गर्ल्स क्या है, सजीव है और प्लूरल है, कॉमा दिया है, करेक्ट है। यहां गर्ल्स भी कर दिया और एपोस्ट्रोफ एस किया है, गलत हो जाएगा। यहां गर्ल्स किया और एस दिया है, यह भी गलत हो जाएगा। तो यहां पे याद क्या रखेंगे कि एपोस्ट्रोफ जिस, जिस नाउन के अंत में, जिस नाउन के अंत में एस या ईएस होगा, ईएस होगा, उसके साथ, उसके साथ हम एपोस्ट्रोफ, एपोस्ट्रोफ कॉमा का प्रयोग करेंगे, का प्रयोग करेंगे। बस इतना याद रखिए, बन जाएगा क्वेश्चन कि जिस नाउन के अंत में एस या ई एस होगा, एस या ई एस होगा, एस है, एस है, तो उसके साथ हम एपोस्ट्रोफ कॉमा का प्रयोग करेंगे, बाकी के साथ नहीं था, गलत हो गया। चलिए यहां आइए, apostrophe can be used with words with hissing sound. ध्यान दीजिएगा, यह बहुत इंपॉर्टेंट है कि किसी भी शब्द का उच्चारण जब करते हैं और उसके, उससे सिसकार निकलता है। हिसिंग का मतलब क्या, स, स होगा। गुरुदास स आया, कालिदास स आया। तो इसका कह रहा है कि किसी भी शब्द के उच्चारण करने पर अगर सिसकार ध्वनि आए, किसी भी, किसी भी शब्द के उच्चारण करने पर अगर सिसकार करने पर अगर सिसकार ध्वनि आता है, ध्वनि आए, तो उसके साथ कॉमा का प्रयोग करेंगे, उसके साथ कॉमा का सिर्फ प्रयोग करेंगे, एपोस्ट्रोफ कॉमा। अब देखिए गुरदास, स आया, स आया, कॉमा लगाना है, सही, यहां पे एपोस्ट्रोफ एस है, गलत कीजिए। कालिदास, रमेश, सुरेश, सब में स आ रहा है, तो जहां स आएगा उसके साथ सिर्फ कॉमा का प्रयोग करेंगे, कालिदास, गलत। चलिए नेक्स्ट देखिए, अब आ गया लास्ट कॉन्सेप्ट ऑफ। यहां पे ध्यान बस इतना रख लीजिएगा कि ऑफ का प्रयोग, ऑफ का प्रयोग हम नॉन लिविंग, निर्जीव के साथ करते हैं, बस इतना। ऑफ का प्रयोग कभी भी सजीव के साथ नहीं होगा। देख लीजिए यहां the population, population मतलब जनसंख्या, किसकी? कंट्री की। अच्छा, कंट्री सजीव है कि निर्जीव है? निर्जीव है, तो कंट्री के ऊपर लिख दीजिए नॉन लिविंग है, ये नॉन लिविंग, तो नॉन लिविंग है तो देख लीजिए ऑफ आ गया। अब यहां कर दीजिएगा पॉपुलेशंस ऑफ the तो गलत हो जाएगा। तो यहां याद रखिएगा कि ऑफ का प्रयोग हमेशा नॉन लिविंग के साथ करेंगे। अब पूरा कंसेप्ट दिमाग में है, क्वेश्चन बना लीजिए। अब देख लीजिए जल्दी जल्दी, यहां पे कह रहा है कि Mohan's eyes reflect a hope, Mohan की जो आंख में एक आशा दिखती है फॉर अ बेटर फ्यूचर, अच्छे भविष्य की, इन माइक्रोसॉफ्ट। मतलब अगर वो माइक्रोसॉफ्ट को ज्वाइन करता है तो उसको लगता है कि अगर माइक्रोसॉफ्ट ज्वाइन कर लेंगे तो मेरा जीवन सफल हो जाएगा। अब यहां देखिए क्या करना है, एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग मैंने आपको क्या बताया था कि सजीव होना चाहिए। मोहन सजीव है कि नहीं? सजीव है, और सिंगुलर होना चाहिए, सिंगुलर तो है तो नो एरर लगाइए इसमें। अब देखिए दूसरा, यहां पे देखिए कितना बड़ा गलती है। हमने कहा था कि निर्जीव के साथ सिर्फ ऑफ आएगा, निर्जीव के साथ देखिए नॉन लिविंग, निर्जीव के साथ क्या आएगा? ऑफ आएगा, ठीक है। रुकिए, निर्जीव भी लिख लीजिए, निर्जीव के साथ क्या आएगा? ऑफ आएगा। तो यहां देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, द टेबल्स लेग, टेबल का लेग, तो टेबल तो निर्जीव है और लगा दिया एपोस्ट्रोफ एस, काटिए यहां, गलत हो गया। होना क्या चाहिए? The Legs of the table, the legs of the table, of आया किसके साथ, टेबल के लिए यूज हुआ। अब यहां देखिए, children enjoy listening to ghost stories on Halloween night. अब बच्चे जो हैं वो क्या कर रहे हैं, आनंद कर रहे हैं। किस लिए आनंद कर रहे हैं, लिसन, सुन रहे हैं घोस्ट स्टोरी को। तो अब यहां जो आ गया कि घोस्ट स्टोरी को सुन रहा है, इस चीज में ध्यान देना है कि अब एक बात यहां बहुत अच्छा समझना है कि यहां चिल्ड्रेन क्या है, प्लूरल है। तो अगर चिल्ड्रेन प्लूरल है तो याद रखिएगा कि अगर चिल्ड्रन प्लूरल है तो इसके साथ हम एपोस्ट्रोफ एस का प्रयोग करेंगे। लेकिन एक कॉन्सेप्ट यहां समझिए, थोड़ा जरूरी है समझना। सामान्यतः जिस शब्द के अंत में एस ई एस होगा वहां कॉमा लगेगा, लेकिन कुछ ऐसे भी शब्द हैं जिनको प्लूरल बनाने के लिए एस या ई एस का जरूरत नहीं पड़ता। कैसे, देखिए, जैसे मैंने लिखा मैन और इसका प्लूरल बनाया मैन, तो प्लूरल तो बन गया, लेकिन क्या एस का हमको जरूरत पड़ा? नहीं पड़ा। अब यहां लिखा मैंने चाइल्ड और इसका प्लूरल बना दिया चिल्ड्रेन, तो क्या हमको एस का जरूरत पड़ा? नहीं। तो आपको याद रखना है कि किसी भी नाउन का प्लूरल बनाने के लिए अगर एस या ईएस की जरूरत हो तो वहां कॉमा लगेगा। लेकिन यहां मैन को मैन बनाया, प्लूरल तो बना, तो यहां क्या लग जाएगा, याद रखिएगा एपोस्ट्रोफ एस लगेगा। चिल्ड्रेंस, यहीं पे तो गलती है, childrens enjoying enjoy listening to ghost story. बच्चे जो हैं आनंद कर रहे थे जब उनको भूत की कहानी सुनाई जा रही थी ऑन हैलोवीन नाइट्स, अंधकार के रात में कहानी सुन रहे थे बच्चे, आनंद कर रहे थे। अब यहां देखिए क्या है, my friend are not allowed to go out without their parents consenting. Consenting का मतलब होता है सहमति, कंसेंट से बना है, कंसेंटिंग का मतलब होता है सहमति। मेरे my friends are not allowed, मेरे दोस्त को अलाउ नहीं की गई, आज्ञा नहीं दी गई बाहर जाने के लिए, go out without their parents consenting, मतलब जब तक उसके माता पिता उसको आज्ञा नहीं दे देंगे, इजाजत नहीं दे देंगे, वो बाहर नहीं जा सकता। अब देख लो, लेकिन यहां एक चीज समझो, यहां मैंने लिखा पेरेंट और इसका प्लूरल बना दिया पेरेंट्स, तो ये तो बना प्लूरल, लेकिन प्लूरल बनाने के लिए एस लगाए कि नहीं, और यहां प्लूरल बना लेकिन एस नहीं लगा तो एपोस्ट्रोफ एस आया, लेकिन यहां पेरेंट का प्लूरल बनाए एस लगा के, तो एस जैसे ही आएगा क्या यूज कर देंगे? कॉमा यूज कर देंगे। My parents, बस कॉमा लगाइए। My friends are not allowed to go out without their parents consenting. तो याद रखिएगा कि जिस नाउन का प्लूरल एस या ईएस से बनेगा उसके साथ कॉमा का प्रयोग करेंगे, लेकिन जिस किसी नाउन का प्लूरल तो बन रहा है, मैन का मैन, चाइल्ड का चिल्ड्रन, लेकिन एस या ईएस के बिना बन रहा है तो एपोस्ट्रोफी एस लगाएंगे। तो यही, यही तक था हमारा आज का क्लास। मुझे पूरा विश्वास है कि आप कंसेप्ट को समझेंगे, अच्छे से समझेंगे और नोट्स को पढ़ेंगे, और निश्चित रूप से आपका नाउन का जो कॉन्सेप्ट था, जो हमने स्टार्ट किया था, हमने नाउन पढ़ा, नाउन के टाइप्स को हमने देखा, हमने नंबर को पढ़ा, उसके बाद हमने जेंडर और केस को पढ़ा। तो ये सारे कॉन्सेप्ट्स को देखिए, समझिए, कई बार वीडियोस को देखिए, पीपीटी पढ़िए, निश्चित रूप से आपकी नाउन पे पूरी पकड़ हो जाएगी। नेक्स्ट क्लास में हम नए कॉन्सेप्ट्स के साथ मिलेंगे, तब तक ख्याल रखिए। Thank you all, have a nice.